तमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुती खास जानकरी देने वाले हैं दोस्तों हर व्यक्ति अपने जीवन में कामया भी पाना चाहता है मान सम्मान पाना चाहता है धन्दोलत एकत्रित करके अपने परिवार को शुक, समर्दी, पुशिया और एस्वरे परदान करना चाहता है लेकिन दोस्तों अधितर लोग बहुत मेनद करते हैं बहुत मेनद करने के बाद भी ये सब्क्राप्त नहीं कर पाते हैं इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक छोटा सा ऐसा उपाय बताएंगे जिसे अगर आपने कर लिया तो ये सभी चीजे धन्द, सम्मान, सुक्सम्रदी, प्रतिष्ठा, आदी सब कुछ सहज रूप से ही आपको मिल जाएगा सुर्य देव को जल चड़ाने वाले लोटे में डाल देए एक छोटी सी चीज मिलेगा धन्द, मान सम्मान, नौकरी, व्यापार में उन्ती, पित्र, का सहयोग और रोगों से भी मुक्ति सुर्य देव को जल चड़ा दिया, तो समझ लीजिए कि ये सभी चीजे आपकी जोली में खुदिया कर जाएगे, आपको फिर जीवन में कभी भी किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों बैसे तो सुर्य देव को परते दिन ही जल चड़ाना चाहिए, लेकिन अगर आप परते दिन सुर्य देव को चोल लोटे से जल नहीं चड़ा सकते हैं, तो आप रभीवार रभीवार के दिन ही आप लोटेव से सुर्य देव को जल चड़ाया करें दोस्तो सुरदेव की दो संताने हैं एक यम्राज और एक शनी देव ऐसा कहा जाता है कि जिन किसी व्यक्ति के उपर भी सुरदेव की करपा हो जाती है उन सभी को धन्मान संबाल के साथ साथ इन दोनों का भी आशिरवाद मिल जाता है क्योंकि उनके पिता का आशिरवाद होन या फिर मिट्टी उसका पीछा करेगी दोस्तों अगर आपने सूर्देव को जल दिया तो आपको यम देवतार से भी कोई खत्रा नहीं और साथ ही साथ सनी देव का भी आपको पूर्ण सहयोग मिलता है इसलिए दोस्तों आपको हमारे दुवारा बताएगे ये छोटी सी चीज दूटे में डाल करके सूरदेव को जल अवशे देना चाहिए हम आपको उस चीज के बारे में बताएं या उस उपाएगे बताएं उससे पहले दोस्तों कमेंट बोक्स में एक बार जय बजरेंग बली अवशे लिखें दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय बजरनगली अवश्य लिखें तो दोस्तों आप जानते हैं इस उपाए के बारे में कि आपको यह क्या चीज है जो जोटे में डालनी है और आपको किस विदी से करनी है दोस्तों विदी विदान से करना ही बहुत जरूरी होता है क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई भी उपाए विदी विदान से करते हैं तबी आपको उसका पूर्ण फल मिलता है अगर बिना विदी के कोई भी किया गया उपाए आपको कभी भी फल नहीं देता है और सुरदेव में पापों से मुक्ति दिलाने रोगों का नाश करने आयू और सुख में वरदी करने वह गरीबी दूर करने की अपार सक्ति है इसलिए जो भी जातक नित्य सुरदेव को जल चड़ाता है या रविवार के दिन सुर्य को जल चड़ाता है उसको यह सभी सहजी मिल जाता है उसे कभी भी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता है दोस्तों इस उपाय को करने के लिए आप एक तांबे का ही लोटा ले जिया दोस्तों सुरत देव को हमेशा तांबे के लोटे से ही जल चड़ाना चाहिए एक तांबे का लोटा ले करके उसमें जल भर ले जल भर इसमें थोड़ी सी हल्दी थोड़ी सी कुम-कुम और एक चुटकी शक्कर और थोड़े से यानि कि 21 दाने साबुत चावल के डालें चावल बिल्कुल साबुत होने चाहिए दोस्तों खंडित नहीं होने चाहिए उन्हें आप डालें आप दोस्तों बिल्कुल विशेश चीज दो कुष्प जो की लाल रंके हो आप उन्हें इस जल में अवश्य डाल दें ये सभी शामगरी लोटे में डाल देने के बाद आप सुर्य देव को ओं सुर्या एनमा इस मंतर का जाब करते हुए सुर्य देव को अर्ग दे दोस्तो जब तक इस मंत्र का जाओ करते रहें जब तक की पूरी जल आप उनको अरग न दे दे दोस्तो एक पतली धारा बांद करके धीरे धीरे सूर देव को जल का अरग दे उसके बाद जल अग्वित करें और जो धारा दोटे में से गिरेगी उसमें से होते हुए सुरदेव के दर्शन करें जम सारा जल जमीन पर गिर जाएगा उसमें से थोड़ा सा भाग अपने आखों पर और अपने माते पर लगा लें और हाथ जोड़ करके वहीं चारों और घूम करके एक परकर्मा करें दोस्तों यहीं वह नेम है यहीं वह विदी है जिसे करने से ही आपको पूरा फल प्राफ होता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में क्यवरे इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ अब तक के लिद्धे में जासे धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जै बजरण बली